अक्सर जब आप न्यूज़पेपर में किसी स्पीशीज का नाम पढ़ते हैं तो आपके मन में ये क्वेश्चन आता होगा ना कि यूपीएससी इसमें किस तरह के क्वेश्चन पूछती है। तो आज के इस सेगमेंट में हम बात करेंगे स्पीशीज रिलेटेड किस तरह के क्वेश्चन पहले पूछे गए हैं यूपीएससी द्वारा। तो आइए देखते हैं सबसे पहला क्वेश्चन। यहां पे आपसे कहा गया है कि इनमें से कौन सा पॉलिनेटिंग एजेंट या एजेंट्स हैं। पहली स्टेटमेंट है आपके पास बैट, बी, बर्ड। अब मैं आशा करता हूं कि आप सभी को बी के बारे में तो पता ही होगा कि ये पॉलिनेशन करते हैं। तो यहां पे आपकी जो थर्ड स्टेटमेंट है वो एलिमिनेट हो जाती है। अब आप सभी को पता होगा कि बर्ड्स भी अमूमन फ्रूट्स वगैरह खाते रहते हैं। उदाहरण के लिए मेरे घर पे एक अमरूद का पेड़ लगा हुआ था और अक्सर वहां पे एक तोता आके इस अमरूद को खा जाता था। तो अगर आगे जाकर वो तोता कहीं पर डेफिकेशन करेगा, मतलब नित्यक्रम क्रिया करेगा, तो उसके बाद वो कहीं ना कहीं उन सीड्स को रिलीज करेगा। अगर वो उन सीड्स को रिलीज करेगा तो वहां से पॉलिनेशन ही तो होगी। तो यहां पे आपकी थर्ड स्टेटमेंट ठीक हो जाती है। तो बचा क्या आपका ऑप्शन? यहां पे आपका ऑप्शन बना डी ऑप्शन, because और कहीं भी आपका थर्ड ऑप्शन नहीं आता जहां पर सेकंड के साथ वो इंक्लूड हो। अब सेकंड क्वेश्चन में आपसे सी बक थ्रोन के बारे में पूछा गया है और पूछा गया है कि इसकी इंपॉर्टेंस क्या है और क्यों गवर्नमेंट इसकी कल्टीवेशन को प्रमोट कर रही है। देखिए, एग्जाम में अगर ऐसा कोई क्वेश्चन आता है ना, अगर आपको इसके बारे में पता हो तभी अटेम्प्ट करने की जरूरत है, अन्यथा आप इसको छोड़ दीजिए, अदरवाइज तो बहुत बड़ा ब्लंडर कराएंगे आप, क्योंकि यहां पे आपको नेगेटिव मार्क्स मिलने की प्रोबेबिलिटी हाई है एज कंपेयर टू इस क्वेश्चन को अगर आप ठीक से अटेम्प्ट करेंगे। देखिए, इस क्वेश्चन के बारे में मुझे भी एक स्टेटमेंट के बारे में शॉर्ट शॉर्ट पता था। वो पहली स्टेटमेंट है कि भैया ये जो प्लांट है इसको हम डेजर्टिफिकेशन को कंट्रोल करने में यूज करते हैं, क्योंकि जो तेजस प्रोग्राम के अंडर मैंने बैच पढ़ाया है उसमें भी ये मैंने पढ़ाया है कि इसे हम डेजर्टिफिकेशन को कंट्रोल करने के लिए यूज करते हैं। बट इसके अलावा इसके बारे में और कुछ नहीं पता। यहां पे इस स्टेटमेंट से मैं सिर्फ बी ऑप्शन को एलिमिनेट कर सकता हूं, बाकी और कुछ नहीं। अब क्या ये बायोडीजल का सोर्स है? देखिए, गवर्नमेंट रिसेंट टाइम में बायोडीजल पे बहुत सा फोकस कर रही है, तो हो सकता है ये स्टेटमेंट ठीक हो, बट अगर हम रियल टाइम सिनेरियो की बात करें तो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना अपने आप में आत्महत्या के बराबर है। वैसे तो इस इमेज से आपको समझ में आ ही रहा होगा कि ये जो आपका प्लांट है इसकी कमर्शियल वैल्यू नहीं हो सकती टिम्बर इंडस्ट्री में, because यहाँ पे इसकी जो डंडियां हैं वो बहुत छोटी हैं, पतली हैं, तो इससे कौन सा आप गेट बना लोगे। तो इस वजह से यहाँ पर आपकी फोर्थ स्टेटमेंट एलिमिनेट हो जाती है। तो यहाँ पे आपका डी ऑप्शन भी चला गया, ऑल्दो इसका करेक्ट आंसर वन एंड थ्री है। इस पेड़ पे ये जो फ्रूट लगता है इसकी न्यूट्रिशन वैल्यू बहुत हाई है और ये कोल्ड Environment में रहना सीख चुका है हाई एल्टीट्यूड पे, जिसकी वजह से ये थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो यहाँ पे वन एंड थ्री स्टेटमेंट आपकी ठीक है, आंसर है आपका सी ऑप्शन। बट मैं एक बार फिर से आपसे यही कहूंगा कि पेपर में ऐसे क्वेश्चन को छोड़ना ही बेहतर रहेगा। अब यहाँ पे तीसरे क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है इंडेंजर्ड स्पीशीज के बारे में।
देखिए, ये भी आपका करंट अफेयर से ओरिएंटेड क्वेश्चन है, आपको ये स्पीशीज कहीं ना कहीं न्यूज़ में दिखती ही होंगी। अब जैसा कि आपने नेशनल पार्क वाली मेरी सीरीज में देखा होगा कि चीतल आपको लगभग हर जगह देखने को मिलता है, तो क्या ये स्पीशीज आपकी इंडेंजर्ड हो सकती है? तो अगर आप चीतल को यहाँ एलिमिनेट करते हैं और यहाँ पे एलिमिनेट करते हैं तो आपके पास ऑप्शन दो बचते हैं, या तो ऑप्शन सी या ए। अब यहाँ पे थर्ड स्टेटमेंट में देखिए आपको रूसस मॉन्की देखने को मिल रहे होंगे। अब ये जो बंदर हैं ये तो आपको हर जगह देखने को मिलते हैं ना, चाहे आप शिमला या किसी भी माउंटेन एरिया में जाते हैं, वैष्णो देवी वगैरह, वहां भी देखने को मिलते हैं, लगभग आपको हर स्टेट में देखने को मिल जाते हैं, खासकर अगर हम बात करें नॉर्दर्न India की, तो इस वजह से यहां पे ये आपका सी ऑप्शन भी नहीं हो सकता। तो यहां पे आपका करेक्ट ऑप्शन बन जाता है ए ऑप्शन, जहां पे आपके musk deer, red panda, Asiatic wild ass और ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, ये सभी आपके इंडेंजर्ड कैटेगरी में आते हैं। अब इस अगले क्वेश्चन में आपसे डिफरेंस पूछा है एंटीलोप्स के बीच में, एक है ऑरियक्स और दूसरा है चीरू। अब यहां पे आपको इन दोनों के बीच में डिफरेंस पता होना थोड़ा मुश्किल। देखिए, अगर मैं असल में बताऊं तो 2012 में अगर ये मैंने क्वेश्चन अटेम्प्ट किया होता तो शायद मुझे भी ना पता होता। इस तरह के क्वेश्चन आपको पेपर में, एग्जाम में स्किप करने चाहिए। अब यहां पे आपको एक चीज समझनी होगी कि जैसे टेस्ट मैच में बॉल को खेलने की जितनी अहमियत है उतनी अहमियत होती है अच्छी बॉल को छोड़ने की भी। तो ये वही अच्छी बॉल है जिसे आपको वैसे छोड़ देना चाहिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। मतलब अगर एग्जाम में आपने ये पहली बार सुनी हो तो इसके बारे में आपको अटेम्प्ट करने की जरूरत नहीं है। वैसे इसमें ए ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। ये जो आपके ऑरिस है ये हॉट एंड एरिड एरिया में रहते हैं, वेयर एज चीरू जो है आपके ये कोल्ड माउंटेन एरिया में देखने को मिलते हैं, स्टेपी और सेमी डेजर्ट एरिया में। तो यहाँ पे आपका ए ऑप्शन करेक्ट है, बट इस क्वेश्चन को असल एग्जाम में आपको अटेम्प्ट करने की जरूरत नहीं है, because बहुत रेयर है आपको इन चीजों के बारे में किसी ने पढ़ाया हो। अब यहाँ पे एक बार फिर से करंट अफेयर में अगर कोई ऐसा इंपॉर्टेंट फैक्ट आता है तो आपको उसके ऊपर फोकस करना चाहिए। अगला क्वेश्चन है आपका, इनमें से कौन सी स्पीशीज नेचुरली आपको India में नहीं मिलती? अब यहां पे आपके ब्लैक नेक्ड क्रेन, चीता, flying squirrel and snow leopards. अब यहां पे आपको एक चीज देखिए, चीता क्या India में मिलता है? एशियाटिक चीता आपको सिर्फ एक जगह देखने को मिलता है, वो है ईरान, उसके अलावा और कहीं नहीं मिलता शायद। तो यहां पे अगर आप India में इस चीज को एलिमिनेट कर देते हैं, शायद 1948 में लास्ट टाइम हमने चीता देखा था India में, उसके बाद से नहीं देखा है। तो सेकंड स्टेटमेंट को एलिमिनेट करने के बाद ऑटोमेटिकली आपका आंसर आ गया बी ऑप्शन। तो यहां पे इस चीज को थोड़ा ध्यान में रखना। आज की इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।